जैसे वह पढ़ रहा है, तो इसको कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे ही, ही मीन्स वह, फिर उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब। तो ये सिंगुलर है, एक वचन है, इसलिए इसके साथ में इज का प्रयोग होगा। बहुवचन के साथ आर का प्रयोग करते हैं प्लूरल के साथ, और आई के साथ एम का प्रयोग करते हैं। इसका प्रयोग प्लूरल के साथ होता है, इसका प्रयोग आई के साथ करना है, और इसका प्रयोग सिंगुलर के साथ करना है इसका। ये मैंने यहाँ पर लिख दिया है। तो यहाँ सिंगुलर था इसलिए मैंने इज लिखा है, he is, और इसमें जो वर्ब है वो रीड है, रीड। तो इसमें हम I N G लगा देंगे क्योंकि वर्ब की first form plus I N G लिखा है, तो ये हो जाएगा रीडिंग। He is reading, वह पढ़ रहा है। इसका थर्ड है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बाद में present perfect tense, present perfect, perfect tense, ये थर्ड है। तो इसमें क्या है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, इसकी जो हेल्पिंग वर्ब है एच बी, वो है हैज have. Has, has का यूज सिंगुलर के साथ होता है और हैव का यूज प्लूरल के साथ होता है। हैव का यूज प्लूरल के साथ करते हैं, प्लूरल। और जो एम बी है इस, इसकी मेन वर्ब यानी मुख्य क्रिया, वो वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज की जाती है हमेशा, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, बी थर्ड, वर्ब की थर्ड फॉर्म हमेशा यूज की जाती है। जैसे अब यहाँ पर आपको हम एक एग्जाम्पल बता देते हैं कि इसका यूज कैसे होता है। जैसे वह लखनऊ जा चुका है, लखनऊ जा चुका है, वह लखनऊ जा चुका है। तो सबसे पहले सब्जेक्ट ही, फिर उसके बाद में ये देखेंगे ये सिंगुलर है या प्लूरल, तो सिंगुलर है तो सिंगुलर के लिए हैज, तो he has. उसके बाद में वर्ब, वर्ब है जाना, और वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज करनी है, थर्ड फॉर्म। तो इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है गो, जाना की, और सेकेंड फॉर्म होती है वेंट, और थर्ड फॉर्म होती है गान। तो मुझे थर्ड फॉर्म लिखना है, इसका मतलब ये मुझे लिखना है यहाँ पे गान। तो he has gone, he has gone to Lucknow.
ये इस तरह से ये बन गया। अब इसका एक और बचा हुआ है चौथा, जो है present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense. Four number है present, present perfect, perfect continuous, continuous tense. Present perfect continuous tense. इसमें क्या होता है, इसमें जो हेल्पिंग वर्ब है वो यही रहती है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की, लेकिन उसमें बीन और बढ़ जाता है। तो इसकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो हैज़ बीन और have been use की जाती है। वही बिल्कुल सेम परफेक्ट की तरह से ये सिंगुलर के साथ और ये प्लूरल के साथ। बी have been का यूज प्लूरल के साथ किया जाता है और हैज़ बीन का सिंगुलर के साथ किया जाता है प्रयोग। एम बी क्या होती है? एम बी मेन वर्ब, इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज किया जाता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज किया जाता है, first form plus I N G का भी यूज किया जाता है। पर इसमें आपको टाइम भी दिया जाता है सेंटेंस में, क्योंकि अगर टाइम नहीं दिया जाएगा तो ये सेंटेंस बिल्कुल प्रेजेंट कंटिन्यूअस की टेंस की तरह से लगेगा, इसलिए इसमें टाइम होता है। और टाइम भी दो तरह का होता है, निश्चित और अनिश्चित। तो अगर यहाँ पर निश्चित टाइम दिया गया है, जैसे निश्चित टाइम अगर दिया गया है तो निश्चित, निश्चित, निश्चित समय, निश्चित समय के लिए सिंस का यूज किया जाता है और अनिश्चित समय के लिए फार का यूज करते हैं। अनिश्चित, अनिश्चित समय के लिए फार का यूज करते हैं। जैसे अब हम आपको एक सेंटेंस बताते हैं, जैसे वह दो घंटे से दो, दो घंटे से पढ़ रहा है।
पढ़ रहा है। वह दो घंटे से पढ़ रहा है तो ही, फिर उसके बाद में हैज़ बीन, क्योंकि ये सिंगुलर है इसलिए इसके साथ हैज़ बीन लिखेंगे। ही हैज़ बीन रीडिंग, यानी वर्ब में आईएनजी भी लगाएँगे। He has been reading. अब बात आती है दो घंटे से, यानी समय की। तो अब समय लिखना है मुझे। अब मुझे ये देखना है ये निश्चित समय है या अनिश्चित समय। तो ये अनिश्चित समय है, इसके लिए मैं आपको अलग से बता दूंगा अभी कि निश्चित समय क्या कौन से होते हैं और अनिश्चित कौन से। तो ये अनिश्चित समय है, तो यहाँ अनिश्चित समय के लिए मुझे लिखना है फार, ये लिखा हुआ है। और अब लिख देना है दो घंटे, यानी two hours, two hours, for two hours, ये इस तरह से बन गया। <clears throat> तो यहाँ पर मैं आपको फिर से दिखा दूँ कि ये टेंस हैं और टेंस तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, present tense, past tense, future tense. और ये मैंने सभी प्रेजेंट के पा, पार्ट बता दिए हैं कि कितने होते हैं, चार होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं। तो पहला है प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस और उसमें हेल्पिंग वर्ब क्या होती है और मेन वर्ब क्या होती है। तो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर लिखी हुई है, सिंपल सेंटेंस है तो एस आई एस का यूज करेंगे सिंगुलर के साथ, प्लूरल के साथ एस आई एस यूज नहीं होता है। और बाकी जैसे निगेटिव है, इंट्रोगेटिव है, उसमें do does का यूज होता है और मेन वर्ब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। फिर दूसरा है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, इसमें helping verb is are am का यूज होता है और मेन वर्ब वर्ब की first form plus I N G का यूज होता है। जैसे वह पढ़ रहा है तो he is reading. Third है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, इसमें जो हेल्पिंग वर्ब है वो हैज और हैव है और जो मेन वर्ब है मुख्य क्रिया की थर्ड फॉर्म यूज होती है। तो जैसे वह लखनऊ जा चुका है, he has gone to Lucknow. Fourth है present perfect continuous, present perfect continuous tense, जिसमें हेल्पिंग वर्ब हैज बीन और have been का प्रयोग होता है, मुख्य क्रिया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग होता है प्लस I N G. इसमें निश्चित और अनिश्चित समय भी दिया जाता है वाक्य में। निश्चित समय के लिए सिंस और अनिश्चित समय के लिए फार का यूज करते हैं। जैसे वह दो घंटे से पढ़ रहा है तो he has been reading for two hours होगा। अब निश्चित समय कौन सा होता है वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। निश्चित समय, निश्चित समय, निश्चित समय होता है जैसे सुबह से, सुबह से, शाम से, जैसे इसको लिखेंगे morning, since morning, since morning, since evening, E V E N I N G evening, तो सुबह से, शाम से। और बजे, जैसे कि यहाँ पर लिखेंगे चार बजे, चार बजे, तीन बजे, दो बजे, एक बजे, यानी बजे हो तो चार बजे तो four o'clock, four o'clock इस तरह से लिखेंगे, फोर ओ क्लाक, पाँच बजे, छः बजे, ये सब जो टाइम है वो निश्चित होगा। और अगर कोई जैसे सोमवार दिया गया है, सोमवार दिनों का नाम सोमवार दिया गया है, तभी ये सिंस मंडे ही लिखेंगे, सिंस मंडे, सोमवार। और अगर कोई डेट दी गई है जैसे उन्नीस सौ चौरासी या दो हज़ार तेईस, तब इससे पहले भी मुझे सिंस लिखना पड़ेगा, सिंस 2023, इस तरह से, या कोई और भी डेट हो सकती है। अनिश्चित समय के लिए, अनिश्चित समय के लिए, अनिश्चित, अनिश्चित समय के लिए या अनिश्चित समय क्या होता है, जैसे दो घंटे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, ठीक है, घंटे दिए हों तो वो होगा, या फिर दिन दिए हों जैसे दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, तो ये भी होगा अनिश्चित समय। या फिर जैसे दो वर्ष दिया हो, तीन वर्ष दिया हो, जैसे तीन वर्ष, तीन वर्ष, तो ये अनिश्चित है, पता नहीं वो कौन से कब के तीन वर्ष रहे होंगे या कौन से दो दिन होंगे, कौन से दो घंटे होंगे, तो ये अनिश्चित समय आता है। तो इनके साथ में फार यूज करना है और निश्चित समय के लिए सिंस का यूज होता है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और जिसमें हम आपको प्रेजेंट पास्ट टेंस के सभी पार्ट बताने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या होता है। Please like and share this video and also subscribe channel. Thank you.